How to fix Samsung M21 Home button, Recent button and Back button not showing problem. नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Techie Raj YouTube Channel पर। तो दोस्तों आज के इस वीडियो पर मैं आपको बताऊंगा कि आप जो है अपने नेविगेशन की के ये प्रॉब्लम सॉल्व कैसे कर सकते हैं। कभी कभार दोस्तों हमारे जो यहाँ पे नेविगेशन बटन से वो हाइट हो जाते हैं और शो नहीं होते हैं, ठीक है। तो अगर आपको भी ऐसा कोई प्रॉब्लम आ रहा है तो इस वीडियो को पूरा ज़रूर देखें। ये दोस्तों कुछ सेटिंग्स जो है आप गलती से ऑन कर देते हैं, उसके बाद दोस्तों ये प्रॉब्लम ऑक्योर्ड होते हैं। तो कौन सा सेटिंग है ये मैं आपको बताऊंगा और कैसे आपका प्रॉब्लम सॉल्व होगा ये भी मैं आपको इस वीडियो पे बताने वाला हूँ। वीडियो को अंत तक देखें, जो भी सॉल्यूशन है उसको फॉलो करें, आपका प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। वीडियो शुरू करने से पहले अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करते हुए bell icon को क्लिक करें और अगर आप ऑनलाइन पैसा कमाना चाहते हैं तो वीडियो डिस्क्रिप्शन पर आपको लिंक मिल जाएगा। किसी भी प्रॉब्लम के रिगार्डिंग पर आप हमें Twitter पर फॉलो करके मैसेज भी कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं। सबसे पहले आप जाएंगे सेटिंग पर, उसके बाद आपको जाना है यहाँ डिस्प्ले पर, और डिस्प्ले पर जाने के बाद दोस्तों आपको मिलेगा यहाँ पे नेविगेशन बार। नेविगेशन बार पे दोस्तों ये जो स्वाइप जेस्टर का ऑप्शन है, अगर आप इसको इनेबल करोगे तो आपका जितने भी बटन है दोस्तों वो यहाँ पे हाइड हो जाएगा। जैसे कि आप मेरे स्क्रीन पे भी देख सकते हैं, अभी फ़िलहाल होम बटन Back बटन था वहाँ पे, लेकिन शो नहीं कर रहा है क्योंकि मैंने सेटिंग को इनेबल कर दिया है, ठीक है। तो आपको क्या करना होगा, आपको बटन्स सेलेक्ट कर लेना है। बटन सेलेक्ट करने के बाद दोस्तों थोड़ा सा कुछ सेकेंड्स आपको वेट करना है और ये आप देख सकते हैं, ठीक है। तो मेरा जो यहाँ पे बटन से वो शो कर रहा है और इस तरीके से दोस्तों ये प्रॉब्लम सॉल्व होता है। और मेरे पास दोस्तों एक असिस्टेंट मेन्यू भी है, ठीक है। मैं कभी कभार दोस्तों इससे भी अपना होम बटन, Back बटन और Recent Button जो है यूज़ कर लेता हूँ। तो ये भी दोस्तों एक ऑप्शन है आपके पास, ठीक है। जब आपके home button, recent button show नहीं करते तो आप इसको भी यूज़ कर सकते हैं, असिस्टेंट मेन्यू, ठीक है। यहाँ से आप इसको बैक कर सकते हैं, होम पर जा सकते हैं। तो ये सारी चीज़ें आप इसके मदद से भी कर सकते हैं। या तो फिर दोस्तों आपके पास नेविगेशन बार करके एक एप्लीकेशन आते हैं, आप उसको भी यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। लेकिन दोस्तों जो मैंने आपको सॉल्यूशन बताया उसको ही यूज़ उसको ही फॉलो करें, आपका प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। एंड साथ ही साथ में दोस्तों आपका सॉफ्टवेयर अपडेट नहीं है तो मोबाइल सॉफ्टवेयर भी अपडेट करें, मोबाइल सॉफ्टवेयर अपडेट रहेगा तो कोई भी प्रॉब्लम, कोई भी इशू नहीं होगा और इस तरीके से सॉल्व किया जाते हैं। वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक करें और आज के लिए बस इतना ही। उम्मीद करते हैं आपको वीडियो पसंद आया होगा। Thanks for watching.